हाँ तो बच्चो पिछले वीडियो के लाश्ट में हमने पढ़ा था वर्त की पृदी और सेतरफल के बारे में वर्त के पार्टों के बारे में पढ़ा था एक बार फिर से बता देता हूं मैं कि वर्त कीसे कहते हैं समतल में एक सिथर बिंदू से ये सिथर बिंदू है ये बोर्ड है ये समतल है ये एक सिथर बिंदू है सिथर बिंदू का मतलब ये अपने स्थांग पर फिक्स है अपने स्थांग से इलता नहीं है जैसे हम परकार रख करके वर्त बनाते हैं तो परकार कोई लाना नहीं होता यहां से तो यहां पे परकार को खिक्स करते हैं फिर उसको गुमाते हैं तो इस परकार से वर्त बनता है त्यारों और एक गेरा बनता है प्रिवासा लिखेंगे तो समतल में सितर बिंदु से समान दूरी पर च्यारों और जहां भी जाएंगे इस बिंदू की दूरी ये समान मिलेगी हमें जो ये दूरी है इसको वर्त की तिरिजा बोलते हैं तो सिथर बिंदू से समतल में सिथर बिंदू से समान दूरी पर बने बिंदू के बिंदूपत को वर्त कहते हैं ये गतिमान बिंदू है ये च्यारों और इस बिंदू से समान दूरी पर रहते हुए गति करता है तो इस परकार से एक वर्त का निर्मान करता है तो समतल में सिथर बिन्दू से समान दूरी परस्तित गतिमान बिन्दू के बिन्दू पत को वर्त कहते हैं अब वर्त के बाद ये जो इस सिथर बिन्दू से प्रीदी तक की दूरी ये चारों उरका गेरा ये प्रीदी कहलाएगा इसको प्रीदी बोलते हैं और ये जो ये सिथर बिंदु है इसको केंदर बोलते हैं केंदर और प्रीदी के बीच में जो ये दूरी है इसे तिर्जा बोलते हैं ये किसी भी साइड में चले जाएं एक वर्त की तिर्जाएं समान होती हैं इतनी ही ये होगी इतनी ही ये होगी इतनी ही ये होगी और इतनी ही ये होगी कहीं से भी नापें केंदर से प्रीदी के बीच में जो दूरी होगी वो समान होगी और उस दूरी को हम तिर्जा कहते हैं तो तिर्जा की प्रिबासा होती है कि केंदर और प्रीदी के बीच की दूरी को तिर्जा कहते हैं तिर्जा के बाद वर्त के अंदर इस परकार से जो वर्त की प्रीदी के दो बिन्दों को मिलाने वाली रेखा हो उस रेखा को जीवा बोलते हैं जैसे कहीं भी खीचले चाहिए हम जब ये जीवा इस परकार से वर्त के केंदर से गुजर जाई तो ये जीवा व्यास कहलाती है तो वर्त की प्रीदी के एक नहीं दो बिन्दों को मिलाने वारी रेखा को वर्त की जीवा कहते है और है जीवा जो वर्त के केंदर से गुजरती हो वर्त का व्यास कहलाती है और वर्त में जितनी भी अनंत जिवाएं खीची जा सकती है वर्त में हम अनंत जिवाएं खीच सकते हैं कितनी भी जिवाएं खीचना चाहें उतनी जिवाएं खीची जा सकती है वर्त में इस साइड से भी इधर से भी अनन्त जिवाएं वर्त में खिची जा सकती है लेकिन इन सारी जिवाओं में सबसे बड़ी जिवा जो है वर्त का व्यास ही होती है जो जिवा के अंदर से उजरेगी वही जिवा सबसे बड़ी जिवा कहलाती है तो ये हमारा वर्त है ये वर्थ की प्रीदी है चेरों और का गेरा ये केंदर है और केंदर से प्रीदी के बीच में जो दूरी है वो तिरजा कहलाती है प्रीदी के दो बिंदों को मिलाने बारी रेखा जीवा कहलाती है वर्थ की सबसे बड़ी जीवा वर्थ का व्यास होती है और इसके बाद फिर आपको मैंने ये भी बताया था पिछले वीडियो में कि दो तिर्जा ये दो तिर्जाएं हो गई ही ओए और ओबी के अंदर से प्रिदी तक की दूरी की दो तिर्जा और एक चाप से गिरा हुआ छेतर इसका नाम होता है तिर्जा खंड इसको तिर्जा खंड कहते हैं इसको अगर अलग से चितर को हम देखें तो ये ऐसा चितर है दो तिर्जा हैं और एक चाप है दो तिर्जा और एक चाप से गिरेवे बंद छेतर को तिर्जा खंड कहते हैं तिर्जा खंड इसका नाम है तिर्जा खंड अब तिर्जा खंड में दो तिर्जा खंड होते हैं एक तो लगू तिर्जा खंड होता है एक नमबर होता है लगू तिरजा खंडे एक होता है दिरग तिरजा खंडे ये पांच नमबर का चैप्टर है आपके दस्वें किलास में पांच नमबर के परसन आते हैं इस चैप्टर में से एक तो परसन आता है दो नमबर का और एक परसन आता है तीन नमबर का तो कुल मिलाकर के पांच नमबर का टोपिक है इस चैप्टर को अच्छी तरह से द्यान से पढ़ें समझें यदि पूरा टोपिक कलियर हो जाए तो पांच नमर का काम कंप्लिट हो जाएगा तो इसमें होता है एक लगू तिर्जाखंड एक दिर्ग तिर्जाखंड अब इसकी पहचान क्या होती है प्रिवासा तो दोनों की एक होती है कि दो तिर्जाखंड और एक चाप से गए हुए बाग को तिर्जाखंड कहते हैं बात करते हैं लगू तिर्जाखंड की तो जो यहां पर कौन मनता है जिस तिर्जाखंड का कौन एक सोसी से छोटा होता है जिस तिर्जाखंड का कौन यहां का एक सोसी से छोटा होता है वह लगू तिर्जाखंड कहलाता है और जिस तिर्जाखंड का जैसे इसमें दो तिर्जाखंड है निचे वाड़ा चित्र मैंने यहां निकाल दिया बड़े वाड़े चित्र को मैं उपर निकाल देता हूँ इस परकार से आपके सामने यह बड़े वाड़ा चित्र है जो यह है इसे जब कोण नापते हैं तो यहां से नापा जाता है अगर इस कोण का मान 180 से बड़ा हो तो यह कहलाता है दिर्ग तिर्जाखंड तो दिर्ग और लगू का पता चलता है कौन को देखकर बाकि तिर्जाखंड तो दोनों ही है ये भी तिर्जाखंड है ये भी तिर्जाखंड है क्योंकि ये भी दो तिरिज्या और एक चाप से गिरा हुआ छेतर है इसका चाप चोटा है तो कोन भी चोटा होगा इसका चाप बढ़ा है चाप बढ़ा है तो कोन भी बढ़ा होगा तो ये हो गया दिर्ग तिर्जाखंड और ये हो गया लगू तिर्जाखंड अब तिर्जाखंड के बाद आपके टोपिक आएंगे इसमें वर्त खंडे इस प्रकार से जैसे ये वर्त है वर्त के अंदर जैसे हम जीवा खीचते हैं तो वर्त को दो वागों में वाजित करती है एक वाग तो ओगया ये छोटे वाड़ा ये तो कहलाएगा लगू वर्त खंडे एक वाग ओगया उपर का बड़े वाड़ा ये ओगया दिर्ग वर्तखंड ये तो ओगया लगू वर्तखंड क्योंकि छोटा वर्तखाब आ गया और ये उपर वड़ा वर्तखाब आ गया इसलिए ये ओगया दिर्ग वर्तखंड इसको बोलते हैं लगू वर्तखंड और इसको बोलते हैं दिर्ग वर्तखंड अब ये व जैसे कि यदि इसको के अंदर पर हम मिला दें तो ये अब आपका ऐसा ही चित्र हो गया है यानि लगू तिरजाखंडे लगू तिरजाखंडे में से एक तिरबुज कम कर दिया उपर से तो ये बाग जो बच गया इसको बोलते हैं लगू वर्थखंडे अब हम बात करते हैं इनकी प्रिद्धी और छेत्रफल के बारे में ये तो आपको जानकारियां दी हमने वर्थ की प्रिद्धी वर्थ की जीवा वर्थ की तिरजाखंड वर्थ का व्यास फिर लगू तिर्जाखंड दिर्ग तिर्जाखंड फिर आगया लगू वर्थखंड दिर्ग वर्थखंड अब इनके छेत्रफलों के बारे में हम पड़ेंगे और वर्थ की प्रिदी के बारे में हम पड़ेंगे इनके बारे में क्यूस्टन देखिए तो 15.1 का क्यूस्टन नमबर 1 देखें क्यूस्टन नमबर 1 है एक वर्त की तिरिज्जा तीन पॉइंट पांस सेमी है सेमी मतलब सेंटीमिटर सकैल सारे बच्चों के पास होता है सकैल 15 सेंटीमिटर और 6 इंच का कहलता है 6 इंच के अंदर 15 सेंटीमिटर होते हैं जो 15 वाली साइड है वो एक एक सेंटीमिटर लिखा होता है एक दो तीन चार वो सेंटीमेटर है जो छे वाड़ी साइड होती है वो इंच होती है इंचों से मैच पर क्यूस्टन नहीं आते हैं बहुत कम क्यूस्टन आते हैं सेंटीमेटर पर ही क्यूस्टन जादा आते हैं तो एक वर्त की तिरिजा 3.5 सेंटीमेटर है उस वर्त की प्र परीदी ग्यात करो ये क्युस्टन है आपास बिलकुल सीम्पल सा क्युस्टन है जैसे ये कोई वरत है इस वरत के च्यारों और का जो गेरा है इसकी लंबाई बतानी है क्योंकि गोडाई में नापणा मुश्कि लहता है ग्यात करना आसान होता है इसलिए फॉर्मूले से इसकी प्रीदी को हम ग्याद कर सकते हैं अगर हमें इसको नाब कर बताना हो तो एक कट लगा करके जैसे वर्त में जैसे ये कोई तार से बना हुआ वर्त है इस तार को यहां से काट लिया काट करके सीधा कर लिया फिर इसको हम नाब करके देख सकते है कि इसकी चारों और की लंबाई कितनी है बाकि यदि हमें सुत्र से निकालना हो तो इस प्रीदी को ग्याद करने के लिए वर्त की प्रीदी ग्याद करने का सुत्र है 2 पाई यार सुत्र सारे एक साथ लिखा देता हूँ मैं जो पूरे चैप्टर में लगेंगे वर्त की प्रीदी ग्याद करने का सुत्र है 2 पाई यार वर्त का छेतरफल ग्याद करने का सुत्र है पाई यार की स्केर अर्द वर्त का परिमाद ग्याद करने का सुत्र पाई यार प्लस में 2 आर होता है इसमें तो क्या है वर्थ की प्रीदी में तो चारों और की माप है इसी को प्रीदी बोलते हैं इसे प्रिमाप भी बोला जा सकता है अर्द वर्थ का प्रिमाप जो है वो कैसे है इसको आप समझ सकते हैं कि इस परकार से ये आपके सामने अर्द वर्थ है तो ये तो वर्द का आदा भाग हो गया जैसे ये गोड़ाई हो गयी इसकी पूरे की इतनी ग्याद करनी हो हमें तब तो इस पूरे की प्रिदी टूपाई आर है तो इसकी बन जाए ग्यादी यानि टूपाई आर क्यादी करनी हो तो दो का भाग दो भागों में बाजित हो ग पूरे का करेंगे तो ये तो ओगया पाई आर पलस में ये ओगया व्यास तो व्यास के अंदर ये भी तिर्जा है जहां पको ये भी तिर्जा है यानि व्यास बराबर टू आर होता है पिर्जा को दो से गुणा करने पर व्यास आता है इसलिए व्यास भी लिख सकते हैं तो पाई आर पलस टू आर लिखा जा सकता है या पाई आर पलस व्यास लिखा जा सकता है ये हो गया अर्द वर्त का प्रिमाप अर्द वर्त का छेतर फल अर्द वर्त का छेतर फल तो छेतर फल वर्त का होता है पाई आर की स्पेर अर्द वर्त का निकालना है तो इसमें दो का भाग लग जाएगा यानि एक बटा दो पाई आर स्पेर यानि कि वर्त के छेतर फल का सुत्र याद है तो अर्द वर्त का छेतर फर निकालने की याद करने की जलूरत नहीं है सुत्र की पता है अर्द का मतलब आदा होता है तो इस सुत्र को आदा कर दो एक बटा दो लगाते ही आदा हो जाएगा ही एक बटा दो पाई यार की सुकेर इसके बाद ये तो हो गई व नब्बे नब्बे के कोण मनते हैं क्योंकि वर्थ के कंदर पर तिन सो साथ डिगरी के कोण होते हैं और जब ये परस पर लंबोत हों तो नब्बे नब्बे के कोण मन जाएंगे तिन सो साथ चार वागों में वाजित हो जाएगा यानि ये पूरा वर्थ चार बराबर वागो यानि कि प्रतेक का छेत्रफल यदि हमें निकारना हो चतुर्थार्स का तो कोई अलग सुत्रियाद करने की जरूरत नहीं है चतुर्थार्स का छेत्रफल यदि हमें ग्याद करना हो तो वर्त का छेत्रफल में च्यार का भाग दें यह जो गर्द काच छेत्र फ्ल है, इसके चार बराबर-बराबर तुकडे हो गए, जिसे हम चतुर्थार्ज बोलते हैं, तो गर्द के चार का बाग दे दे, एक बटा चार पाई यार की स्केफ इसके बाद वर्त के जो छोटे छोटे टुकड़े आएंगे जैसे ये तो हो गए च्यार बराबर टुकड़े अब वर्त के छोटे बड़े टुकड़े आएंगे जिनका नाम मैंने आपको लिखाया था लगू तिर्जाखंडे और लगू तिर्जाखंड का छेत्रफल तो इसका सुप्तर होता है एक तो पाई यार की स्केर थिटा बटे में 360 डिगरी और एक सुप्तर और होता है लगू तिर्जाखंड का ये सुप्तर होता है एक बटे दो एल गुना आर अब आर तो इसको तो तिर्जाखंड बोलते हैं ये तो तिर्जाखंड है लेकिन जो ये एल आया है ये चाप की लंबाई बोलते हैं चाप की लंबाई यारि अगर इंदी में इस सुत्र को हम लिखें संकेत की बजाए तो ऐसे लिख सकते हैं कि एक बटे दो गुणा में चाप की लंबाई गुणा में तिर्जा अब बात करते हैं हम चाप की लंबाई की तो ये मान लिजिए ऐसा चित्र आपको मैंने पहले बताया कि ये होता है लगू तिर्जा खंड इसके अंदर ये तो तिर्जा होती हैं और ये होता है चाप अब जब आपके पास तिर्जा और चाप की लंबाई क्या पता हो तो ये सुत्र लगाया जा सकता है या फिर आप दूसरे सब्दों में समझें तो यहाँ पर है तिरज्या खंड के चाप की लंबाई का एक सुत्र होता है तिरज्या खंड के चाप की लंबाई क्यात करने का सुत्र होता है पाई यार थिटा बटे में 180C डिगरी अगर आप इसी सुत्र को इसमें कनवर्ट करें तो हो जाता है देखिए इस हुत्र के मैं टुकड़े करूँ तो टुकड़े क्या बनेंगे कि एक तो मैं कर देता हूँ इसका पाई आर थिटा बटे एक सो सी गुणा में यहाँ पर देखिए आर की स्केर थी तो एक तो आर आजेगी बटे में देखिए 360 बनाना है बस चाप की लंबाई का सुत्र यह तो हो गया चाप की लंबाई का सुत्र है तो यहां तो चाप की लंबाई लिख सकते हैं चाप की लंबाई गुणा में इसको लिख सकते हैं एक बटा दो गुणा में लिख सकते हैं तिरज्या आर को तिरज्या तो देखिएगा यही सुत्र सेंब बन गया एक बटा दो चाप के लंबाई गुणा तिर जा यही इस सुत्र के दोरा मैंने बनाया है यह जो सुत्र है इसको टुकडों में विवाजित किया तो यह बन गया पाई आर थिटा गुणा में आर उपर वारे का पाई आर स्केर थिटा इसका और निचे जो 360 है उसको 180 गुणा दो कर दिया तो 360 हो गया 180 गुणा दो तो यह हो गया फिर इसके जगए आप चाप के लंबाई लिख सकते हैं क्योंकि यह चाप के लंबाई का फॉर्मूला है गुणा में आर बटे दो है इसको एक बटे दो लिख सकते हैं गुणा में आर तिर्जा होती है तिर्जा लिख सकते हैं तो चाप के लंबाई गुणा एक बटा दो गुणा में तिर्जा यह बनाया जा सकता है इस परकार से मतलब इस सुत्र में और इस सुत्र में कोई फरक नहीं है लेकिन फरक सिर्फ इतना है कि जब हमारे पास चाप की लंबाई का मान दे दिया जाए तो हम वापी सुत्र में रख करके चाप की लंबाई को ग्यात नहीं करते फिर सीधे के सीधे ये सुत्र लगा देते हैं हम बाकि आगए एक्जेम्पल करवाएंगे तब समझेंगे लेकिन फिलाल ये दो सुत्र याद रखने है कि लगू तिरजाखंड का छेतरफल पाई यार स्प्य थिटा बटे 360 डिग्री ये होता है और लगू तिरजाखंड का छेतरफल दूसरा सुत्र होता है एक बटे दो, L गुना R और फिर याद रखना है कि L बोलते हैं चाप की लंबाई को और R बोलते हैं तिरजाखंड को तो एक बटे दो चाप की लंबाई गुणा तिर्जा भी लिख सकते हैं इसको हम और ये तिर्जा खंड के चाप की लंबाई ग्याद करने का सुत्र है पाई यार थिटा बटे में 180 डिगरी आगे आप देखिए दिर्ग के बारे में मैं चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि दिर्ग के फॉर्मू आगे सुत्र आते हैं हमारे लगू वर्तखंड का सुत्र लगू वर्तखंड का चेतर फल लगू वर्तखंड का चेतर फल तो लगू वर्तखंड का चेतर फल देखिए पहले चेतर के द्वारा समझिए कि ये एक वर्त है वर्त के अंदर ये दो तिर्जाएं है ये जो पूरा बाग है इसे हम तिर्जाखंड बोलते हैं लेकिन जब इस तिर्जाखंड में से इसका अगर सुत्तर लगाते हैं तो हम ये लगाते हैं कि पाई आर स्पेर ठिटा बटे में 360 अगर इसके छेतर फल के सुत्तर की बात करें तो अभी भी आपको मैंने बताया कि तिर्जाखंड का छेतर फल होता है पाई आर स्पेर ठिटा बटे में 360 डिगरी इसमें देखिए एक जीवा खीच देता हूं नहीं यहां पर है जीवा खीचने पर यह देखिए यह जो बाग बन गया यह है आपका लगू वर्त खंड अब लगू वर्त खंड का छेतर फल ग्यात करें तो इसी से बन जाएगा देखिए एक तिर्पुज माइनस हो गया इसमें से जो तिर्जा खंड है इसमें से एक तिर्पुज अटा दें हम इतना इतना तो यह बसता है तो इस तिर्पुज का छेतर फल होता है माइनस आर स्केर बटे दो साइन थिटा तो फिर लगू वर्त खंड का छेतर फल हो गया पाई आर स्केर थिटा बटे में 360 डिगरी माइनस में आर्फ पेयर बटे में 2 साइन थिटा अब यदि हमें लगू बरतखंड का शेतर फल गयात करना होगा तो यहाँ पर थिटा के स्थान पर मान आएंगे जैसे यहाँ पर साथ डिगरी आजे यहाँ पर कौन 45 डिगरी आजे यहाँ पर कौन 90 डिगरी आजे यहाँ पर कौन 120 डिगरी आजे यहाँ ज़्यादा तर यहीं मान आएंगे दस्वी कलास तक यहीं मान आते हैं 45 डिगरी 30 डिगरी 60 डिगरी 90 डिगरी 120 डिगरी इससे ज़्यादा मान दस्वी क्लास के टोपिक में नहीं आएंगी तो ये एंगल जो है ये कभी 45 का जयता है कभी 30 का जयता है कभी 60 का कभी 90 का कभी 120 का क्योंकि लगू वर्थखंड का कौन 180 से छोटा होता है और आपके 120 से ज्यादा का कोई मान नहीं आएगा ये इमान आते हैं ज्यादा तर तो इनके मान आपको याद रखने पड़ेंगे साइन 30, 45, 60, 90 और 120 तक तो देखिएगा साइन के मान याद करने के लिए एक, दो, तीन, चार तक गिनती याद करनी है अब सब के बटा में चार लगाना है और बाग दरना है चार का जीरो में तो जीरो आएगी एक में चार का बाग जाएगा नहीं तो एक बटे चार ही आजएगा ये देखिए दो का बाग दोनों में जा रहा है काटेंगे तो दो एक कन दो दो दुनी चार जाएगा तीन में चार का भाग नहीं जारा तीन बटे चार जाएगा चार में चार का भाग देंगे तो एका जाएगा अब इन सब का वरगमूल निकाड़ दे जिस जिसका वरगमूल लिकल रहा है उसका निकाल दे जिसका नहीं निकले उसको सेम लिख दें रूंट लगा कर जीरो का वरगमूल जीरो होता है एक का वरगमूल एक और चार का वरगमूल होता है दो फिर यहां पर एक का वरगमूल एक होता है दो का वरगमूल नहीं निकलता तो रूंट दो आजएगा जो संक्या पूर्ण वरग नहीं है जिसका वरगमूल निकालना एक का वर्गमुल एका जाएगा ये सारे मान देखिए ये 30 डिगरी का मान है ये 45 का है ये 60 का है सुरी ये 0 का ये 30 का ये 45 का ये 60 का और ये 90 का तो 90 तक के मान तो कलियर हो गए आपके साइन के मान है ये साइन 0 का मान जीरो है साइन 30 का मान एक वटे दो है साइन 45 का मान एक वटे रूट दो है साइन 60 का मान रूट तीन वटे दो है साइन 90 का मान एक है तो जो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं वो तो मान को याद कर लेते हैं जिससे याद नहीं होता वो इसको बना कर ध्यान में रख सकते हैं एक जीरो से लगा कर चार तक इंती सब को आती है सभी में चार का भाग देना भी आता होगा सब को जीरो में चार का भाग दें, जीरो आएगी, एक में भाग जाएगा नहीं, एक मटा चार ही आजएगा यहां पर दो का भाग दोनों में जार आया काट देंगी, एक मटा दो आजएगा तीन में चैर का भागनी जाएगा तीन में चैर जाएगा चैर में चैर का भागनी जाएगा एक आजएगा अब जो भी मान आये हैं उनके वरगमूल निकालने हैं जीरो का वरगमूल जीरो होता है एक का वरगमूल एक चैर का वरगमूल दो होता है एक का वरगमूल एक आजएगा दो का वरगमूल निकलेगा नहीं क्योंकि दो का वरगमूल एक पॉइंट चार एक चार होता है रूट दो का मान एक पॉइंट चार एक चार ये होता है पॉइंटों में वरगमूल आता है इसलिए पॉइंटों में निकालना नहीं है तो रूट दो ही लिख देंगे इसी परकार तीन का वर्गमूल भी नहीं निकलता है क्योंकि रूट तीन का मान एक पॉइंट साथ तीन दो होता है इसका वर्गमूल भी पॉइंटों में आता है इसलिए इसका भी रूट तीन लिख देंगे चार का वर्गमूल दो होता है एक का वर्गमूल एक होता है तो ये साइन के सारे मान आगए आपके पास जब भी हाँ पर कोई मान आएगा जैसे इसमें साइन साथ है तो यहाँ पर जैसे ही थिटा की जगे साथ हाएगा तो इस साइन को अटा करके इसके स्थान पर हमें रूट तीन वटा दो लगाना होगा तो इस परकार से लगूवत खंड के सेतरफल का सुत्र है ये पाई आर स्केर थिटा वटे तिन सो साथ माइनस आर स्केर वटे दो साइन थिटा यानि ये जो सुत्र है ये सुत्र तो है इस तिर बूज के सेतरफल का ये जो सुत्र है ये सुत्र है आपके तिरजा खंड का पूरे का इसका पाई आर स्केर थिटा वटे तिन सो साथ साब दिखाई दे रहा है कि ये टुकड़ा निकालना है तो इस तिर्जा खंड में से ये तिर्बुज माइनस करना होगा तब ही आएगा तो तिरजया खंड में से तिरबुज का छेतरफल माइनस कर दिया तो आ गया इस निचे वारे टुकड़े का छेतरफल लगू वर्थ खंड का छेतरफल दिरग वर्थ खंड की चर्चा आगे वारे टोपिक में करेंगे देखिए तो अब इस चैप्टर के अंदर आपके केवल प्रीदी और छेत्रफल वर्थ से इस बंदित नहीं आएंगे इसमें आपके सामने आयत भी आएगा वरग भी आएगा तो आयत और वरग के छेत्रफल भी हम करेंगे देखिए आयत का छेत्रफल और वरग का छेत्रफल आयत का प्रिमाप और वरग का प्रिमाप त्यार सुक्तर हम और पड़ेंगे आयत का छेत्रफल सबी जानते होंगे आयत कैसा होता है वहे चत्र बुजे जिसकी आमने सामने की बुजाएं बराबर हो ये बुजार ये बुजा बराबर होनी चाहिए जैसे ये पांच सेमी है तो ये भी पांच सेमी होनी चाहिए ये च्यार सेमी है तो ये भी च्यार सेमी होनी चाहिए आमने सामने के बुजाएं बराबर और परते कौन नबे डिगरी का हो तो वह आयत होता है और वरग की बात करें तो वह आकरती जिसकी चारों बुजाएं बराबर हो वरग कहलाती है ये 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 चारों बुजाएं बराबर हो तो वह वरग कहलाता है आयत का छेतरफल होता है लम्माई होना चुड़ाई आयत का प्रिमाप होता है दो गुणा लंबाई प्लस तुड़ाई वरग का जेतरफल होता है बुजा की स्केयर वरग का प्रिमाप होता है त्यार गुणा बुजा तो ये सारे सुत्र मैंने आज आज आपको कंप्लिट करवा दिये इनके छेतरफले के बारे में और जाप की लंबाई और प्रिमाप के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे